Hello everyone, welcome back to Agriculture Adda247. I am Pratibha Sharma और आप मेरे साथ कर रहे हो उड़ान एग्रीकल्चर की क्लासेस। आज के इस सेशन में हम एंटोमोलॉजी के कुछ क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट्स डिस्कस करने वाले हैं। सो, सेशन को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। अगर हमारी क्लास अच्छी लगी होगी तो लास्ट में सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा, क्योंकि ऐसी क्लासेस जो हैं आपको मिलती रहती हैं सुबह से लेकर रात तक, ठीक है। इसके साथ ही ये है adda247 की मोबाइल ऐप। इस एप्लीकेशन में आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे करंट अफेयर्स हैं, जॉब अलर्ट्स हैं, डेली सब्जेक्ट वाइज क्विजेज हैं एंड मैनी मोर। इससे ज़्यादा आपके लिए पते की बात यह है कि जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं आपको कुछ कॉइन्स मिलेंगे। इवन जब आप इन क्विजेज को अटेंड करोगे तब भी आपको कुछ कॉइन्स मिलेंगे। उन कॉइन्स को आप यूज़ कर सकते हो एडिशनल डिस्काउंट के लिए। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। Sitotraga cerealella is the scientific name of. Options are A. Angiomois moth, B. Rice moth, C. Indian meal moth, D. Almond moth. तो बार बार मैं आपको रिवाइज करा रही हूँ ये नाम, ये फैमिलीज, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। जो स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट होते हैं उनके साइंटिफिक नेम आपको पता होने चाहिए, क्योंकि कई बार इजी से इजी क्वेश्चन होता है और ऑप्शंस में सिर्फ साइंटिफिक नेम होते हैं। तो यहाँ मेरा उद्देश्य है कि भाई आपको साइंटिफिक नेम तो एटलीस्ट याद हो जाए। तो क्या है सही आंसर, किसका नाम है ये? Sitotroga cerealella. The right answer is A, ठीक है। एंगोइमोइस मॉथ का है ये आ, आपका सीटोट्रैगा सीरियलेला। और ये जो मॉथ होती है ये फील्ड कंडीशन में और स्टोरेज कंडीशन में, दोनों कंडीशन में डैमेज कॉज करती है क्रॉप को, right. Next, white ear head in paddy is caused by. White ear head कौन कॉज करता है? तो ये क्वेश्चन मैंने पहले भी कराया था, ठीक है। इसका आंसर जो है वो मैं सही करवाने वाली हूँ, क्योंकि उस टाइम जल्दी जल्दी में मैंने शायद गलत आंसर की देखी नहीं, ठीक है। पर मैंने आपको अच्छे से कराया है, कॉन्सेप्ट्स में भी कराया और एक शॉर्ट वीडियो में भी बताया था कि वाइट ईयर हेड जो है वो किसका टिपिकल सिम्टम होता है। तो ऑप्शंस है gall fly, B green leaf hopper, C yellow stem borer, D stink bug. तो बिल्कुल ड्राई अप अपीयरेंस हो जाती है, वाइट वाइट सा आपको हर जगह दिखता है, ठीक है। वाइट ईयर हेड अपीयरेंस जो है वो किसकी वजह से होती है? हाँ, यहाँ पर आपका आंसर ए नहीं होगा, ठीक है। और uh, मुझे अभी नाम भूल रहा है, पर जिन्होंने भी बोला था, ठीक है, अच्छा आपने नोटिस किया। एंड then he said एक बहुत प्यारी सी चीज़ कि मैंने बोला हाँ thank you for highlighting या जो भी है ये यही होगा, वेरी ट्रू। तो he said कि जो सीखा है आप ही से सीखा है, so thank you so much. अभी मुझे नाम सच में भूल रहा है, लेकिन thank you so much.
Okay, so, uh, the right answer is C. ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा? सी हो जाएगा। ये जो व्हाइट ईयर हेड अपीयरेंस है ये किसमें होती है आपकी, किसकी वजह से होती है? येलो स्टेम बोरर। जबकि गॉल फ्लाई जो है वो सिल्वरी शूट या अनियन शूट टाइप के सिम्टम्स जो हैं वो प्रोड्यूस करती है, है ना। गॉल फ्लाई या गॉल मिज फ्लाई, इसका पूरा नाम है गॉल मिज फ्लाई। तो यहाँ पे आंसर येलो स्टेम बोरर होगा जो कि मोनोफेगस पेस्ट है। बार बार बोलती हूँ, मोनोफेगस पेस्ट है पैडी का, मतलब ये पैडी के अलावा और किसी को नहीं खाता। इसके अलावा येलो स्टेम बोरर का एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, that is dead heart symptom. कौन से symptom? Dead heart symptom. Stem को बिल्कुल खोखला बना देता है डेड हार्ट सिम्टम्स। भाई ये सिम्टम्स तो इतनी बार हमने रिवाइज कर लिए हैं कि अब तो आपको बाय हार्ट ऐसे पता होना चाहिए कि डेड हार्ट, अ, पैडी में कौन कॉज करता है। याद रखना सिर्फ पैडी में करता है ये, अगर शुगर केन में पूछेंगे तब नहीं करता। ठीक है, चलो अगला question, white grub beetles emerge from soil in between. कौन से टाइम पर इमर्ज होते हैं? Options are A six to seven P M, B one to two P M, C seven to eight P M, D two to three P M. तो ये थोड़ा सा आपके लिए इजी होगा क्योंकि वाइट ग्रब जो है वो नॉक्टर्नल होता है, रात के टाइम को निकलता है। तो आपको बस इतना देखना है कि भाई रात जैसी कब हो जाती है, किस टाइम पे हो जाती है रात, बताओ। Okay, so here the right answer is C, सात से आठ बजे तक जब रात हो जाती है तब ये इमर्ज आउट होते हैं। ठीक है, अगला सवाल, who for the first time studied Indian insect type? Indian insect type को किसने सबसे पहले स्टडी किया था? Options are A Linnaeus, B Coing, C Fabricius, and D Lefroy. तो सबसे पहले इंसेक्ट टाइप को इंडिया में किसने स्टडी किया था? चलो टाइमर देते हैं आपको, five, four, three, two and one. So the right answer is Linnaeus ने स्टडी किया था। A is the right answer. Next, which type of special reproduction is found in aphids? So options are A, polyembryony, B, paedogenesis, C, parthenogenesis, D, viviparity. बताओ, एफिड्स में एक स्पेशल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन होती है। वैसे इंसेक्ट्स जो हैं हर्मेफ्रोडाइट भी होते हैं, बाइसेक्सुअल भी होते हैं, पर यहाँ पर एफिड्स की बात करें तो कौन सी स्पेशल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन होती है? टाइमर देते हैं आपको, five, four, three, two and one. Okay, here the right answer is option number C, that is parthenogenesis. Next, Which term is used for the movement of coxa towards the body? Options are A, protraction, B, promotion, C, adduction, D, abduction. बताओ। Protraction, promotion, adduction, abduction. So coxa क्या है? ये लेग का फर्स्ट पार्ट है। जो इंसेक्ट की लेग होती है उसका फर्स्ट पार्ट है आपका क्या? कॉक्सा। अब ये जो कॉक्सा होता है ये बहुत मूवेबल होता है, तो इसकी जो बॉडी मूवमेंट होती है टुवर्ड्स द बॉडी उसे कहते हैं एबडक्शन। क्या कहते हैं? एबडक्शन कहते हैं। Next question, hopper burn symptoms are appear in. Hopper burn symptoms जो हैं वो इनमें से किसमें अपीयर होते हैं? ए वीट में, बी शुगर केन में, सी सॉर्गम में, डी राइस में। तो ये जो हॉपर बर्न अपीयरेंस है ये ब्राउन प्लांट हॉपर जो है उसका टिपिकल सिम्टम है। ब्राउन प्लांट हॉपर का ये टिपिकल सिम्टम है, जब जो बिल्कुल आपका फील्ड ऐसा लगेगा कि सब कुछ जल जल सा गया है, ठीक है। तो ये है। और ये जो ब्राउन प्लांट हॉपर है ये राइस का यानी पैडी का एक अच्छा या मेजर पेस्ट है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर सही हो जाएगा। <clears throat> इसके अलावा सॉर्गम में अगर आपको करना है तो सॉर्गम शूट फ्लाई जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको कर लेना, afo में आ चुका है। तो सॉर्गम शूट फ्लाई का अटैक जो है शुरू के टाइम पे होता है, जर्मिनेशन पीरियड के टाइम पे होता है, और ये जो, अ, ग्रोइंग पॉइंट्स होती है उस पर फीड करती है, ठीक है। ये उसका अटैकिंग मोड होता है, attacking we can say behaviour होता है। Next question, which of the following is acaricide? Options are A pirimi, uh, pirimicarb, B dicofol, C profenofos, D Sevidol. तो अकेरीसाइड क्या होता है? अकेरीसाइड क्या होता है? एक ऐसा chemical which is use to kill mites. Mites को किल करने के लिए जो हम यूज करते हैं केमिकल उसे कहते हैं अकेरीसाइड, क्योंकि जो माइट्स होती हैं उनकी Class कौन सी होती है? अरेक्निडा। इंसेक्ट की Class होती है इंसेक्टा, तो जो केमिकल्स इंसेक्ट को मारने के लिए यूज होते हैं उसे कहते हैं इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड्स जो होते हैं वो एक ब्रॉडर टर्म होती है, है ना। नहीं तो इंसेक्टिसाइड्स जैसे फंजीसाइड्स, ये सब क्या होते हैं हमारे, ये इंसेक्टिसाइड्स, फंजीसाइड्स, अ, या वी कैन से वीडीसाइड्स, ये सब पेस्टिसाइड्स के अंदर ही आते हैं, क्योंकि pest is a broader term, ठीक है। Okay, now which of the following is acaricide? The right answer is B, that is dicofol, ठीक है। Next question, Which one of the following truly diagnoses the infestation by the sorghum shoot fly? तो मैं इसी की बात कर रही थी कि भाई सॉर्गम में जो शूट फ्लाई का अटैक है या उसका जो सिम्टम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और AFO में आ चुका है। तो आपको ऑप्शंस पढ़ने हैं। Option number A, formation of dead heart in the early seedling stage of sorghum which can be easily pulled out, है ना, कि डेड हार्ट बनाता है अर्ली सीडलिंग स्टेज में। सेकेंड ऑप्शन कहता है formation of dead heart and a bunchy top during the later seedling stage of sorghum. तो ये, अ, जो ऑप्शन है ये तो कैंसिल हो गया यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि अरे यार ऑप्शन आपके सामने ही आ गया। <laughs> ठीक है, देख लो यहाँ पे, यहाँ पर भी देखो लेटर सीडलिंग स्टेज लिखा है और यहाँ पर अर्ली तो लिखा है, लेकिन सिल्वरी शूट तो कौन बनाता था? सिल्वरी शूट तो आपकी जो गॉल मिज फ्लाई है वो बनाती है, ठीक है, गॉल मिज फ्लाई बनाती है। तो ये तो नहीं होगा, ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। बचा हमारा अर्ली सीडलिंग स्टेज में डेड हार्ट कौन फ-, अ, करता है? Sorghum shoot fly. Next question, which of the following pest is controlled by grease banding on tree trunk? Options are A, trunk borer, B, mango mealybug, C, codling moth of apple, D, woolly aphids of apple. बताओ, ग्रीस बैंडिंग जो होती है ट्री ट्रंक पे वो किसमें होती है या मतलब किसकी मैनेजमेंट के लिए होती है? So the right answer here is, देखो एक तो ट्री बैंडिंग आप मिली बग के लिए यूज करते हैं, मिली बग जो कि आपका, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको ऐसा कोई क्वेश्चन आता है कि ट्री बैंडिंग और ऑप्शन में आपके होता है मिली बग, ऑप्शन में होता है मिली बग। आपने मैंगो के ट्रीज देखे होंगे, उसमें जो ट्रंक होती है उसके ऊपर वाइट वाइट सा ऐसे पेंट होता है, ठीक है, वो ट्री बेंडिंग होती है और वो किसकी मैनेजमेंट के लिए यूज होती है, मिली बग के लिए। यहाँ पर भी ग्रीस बेंडिंग बोला है और ट्री ट्रंक पे ही बोला है, लेकिन ऑप्शंस हमारे आपके मैंगो मिली बग यहाँ पर आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है, है ना। तो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। Now which of the following statement is not correct? All pest are pathogens, all pathogens are pest, some parasites are beneficial to the plants, some flowering plants are agricultural pest. So some flowering plants are agricultural pest बिल्कुल सही है भाई। जो हमारी जैसे लेंटेना कैमरा है वो एक वीड है, ठीक है, तो वो ह-, अ, वीड भी एक पेस्ट ही होती है, तो ये तो सही है statement. Some parasites are beneficial to the plants, बिल्कुल, अ, जो स्पेशल टाइप ऑफ पैरासाइट्स होते हैं वो हमारे लिए नेचुरल एनिमीज की तरह काम करते हैं, हमारे पेस्ट को जो वो है किल करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। ऑल पैथोजेंस आर पेस्ट, सभी पैथोजन पेस्ट के अंडर ही आते हैं। पेस्ट जो है एक ब्रॉडर टर्म है।
ब्रॉडर टर्म है। इसी पेस्ट में आपका ये फंगस आती है, जो भी आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, इसी में आपकी वीड आती हैं, इसी में आपके इंसेक्ट पेस्ट आते हैं, तो सब कुछ इसी में आपका आता है। Now all pest are pathogen, this is wrong, क्योंकि some pest are pathogen, some pest are weed, some pest are कुछ, तो ये सब चीजें होती हैं। तो यहाँ पर आ, कौन सी सही नहीं है? ए स्टेटमेंट सही नहीं है, बाकी तीनों स्टेटमेंट सही है। अगला सवाल, which of the following is colourless? इनमें से कौन सा कलरलेस होता है? ऑप्शंस आर प्रोक्यूटिकल, एंडोक्यूटिकल, एक्सोक्यूटिकल या ऑल ऑफ दीज। बताओ, which of the following is colourless या white coloured we can say या कलरलेस कौन सी होती है? The right answer is endocuticle. ठीक है, तो ये एक बार मैं आपको करवा देती हूँ। होता क्या है, ये सब है इंसेक्ट की बॉडी वॉल में। आप मॉर्फोलॉजी पढ़ोगे तो सबसे पहले इंसेक्ट का बॉडी वॉल पढ़ोगे, जिसे इंसेक्ट का एक्सोस्केलेटन भी कहा जाता है और उसी को इंसेक्ट का इंटेग्यूमेंट भी कहा जाता है, इंटेग्यूमेंट। ठीक है, अब ये जो बॉडी वॉल होती है इसमें थ्री लेयर्स होती हैं। सबसे आउटर लेयर है क्यूटिकल, उसके बाद है एपिडर्मिस, और इसी एपिडर्मिस को हाइपोडर्मिस भी कहा जाता है। इसी एपिडर्मिस को हाइपोडर्मिस भी कहा जाता है। सो क्यूटिकल, एपिडर्मिस जिसको हाइपोडर्मिस भी कहते हैं, and third is basement layer. Third क्या होती है? Basement layer. क्यूटिकल से क्वेश्चन आता है कि ये नॉन सेलुलर लेयर है, यानी इनएक्टिव लेयर है। जो एपिडर्मिस है वो यूनिसेलुलर या सेलुलर लेयर है, और ये बहुत ही बेसमेंट लेयर, थिन सी लेयर होती है, इसका एज सच कोई फंक्शन नहीं होता है। ठीक है, ये एपिडर्मिस के जो सेल सिक्रीट टिक्रीट होते हैं वो एक थिन फिल्म बना लेते हैं जिसे बेसमेंट लेयर कहा जाता है। अब ये जो क्यूटिकल होती है, है ना, ये ये जो बॉडी वॉल है ये किससे बनती है? कार्बोहाइड्रेट से बनती है प्लस प्रोटीन से बनती है। अलग अलग टाइप के आपकी प्रोटीन्स होती हैं तीन, जो आगे आपको बताऊंगी, एंड कार्बोहाइड्रेट पॉलीसेकेराइड जिसे काइटिन कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? काइटिन कहते हैं। अब ये जो क्यूटिकल है, अब ये जो क्यूटिकल है ये भी फर्दर डिवाइड हुई है दो टाइप में, और वो दो टाइप कौन से हैं? एपीक्यूटिकल, एपीक्यूटिकल और दूसरा टाइप है आपका प्रोक्यूटिकल, एपीक्यूटिकल एंड प्रोक्यूटिकल। अब एपीक्यूटिकल सबसे बाहरी होता है और प्रोक्यूटिकल फर्दर फिर से डिवाइड होता है एंडोक्यूटिकल में, एंडोक्यूटिकल में एंड एक्सोक्यूटिकल में।
ठीक है, एंडो मतलब अंदर वाली, अंदर वाली स्किन हमेशा कलरलेस रहेगी, ठीक है, और एक्सो मतलब बाहर वाली, ये कलर्ड रहेगी। क्यों? क्योंकि जो एंडो वाली है उसके अंदर अनटैंड प्रोटीन पाई जाती है जो टैनिंग नहीं करती है, अनटैंड प्रोटीन, और उसका नाम होता है आर्थ्रोपोडिन। क्या होता है? आर्थ्रोपोडिन होता है। अगर हम एक्सोस्केलेटन की बात करें तो इसके अंदर टैंड प्रोटीन पाई जाती है जिसे कहते हैं स्क्लेरोटिन। क्या कहते हैं? स्क्लेरोटिन। तो ये दो प्रोटीन्स के नाम भी इंपॉर्टेंट है, दैट इज योर, uh, कलरलेस वाली में अनटैंड प्रोटीन आर्थ्रोपोडिन और कलर्ड वाली में एक्सो वाली में tanned protein that is sclerotin. इसके अलावा एक और प्रोटीन होती है, उस प्रोटीन को कहते हैं रेजिलिन, ठीक है, जो भी, अ, इलास्टिसिटी होती है, ठीक है, इलास्टिसिटी होती है वो इस रेजिलिन प्रोटीन की वजह से होती है, इसे रबर प्रोटीन भी कहा जाता है। तो B endocuticle is colourless. Now juvenile hormone is secreted by, options are A corpora allata, B corpora cardiaca, C neurosecretory brain cell, D salivary gland. So juvenile hormone secrete कहाँ से होता है? ए कॉर्पोरा अलाटा से ये सिक्रीट होता है, ठीक है। Next, which of the following is not a culture method? Ploughing, light traps, tillage या pruning. तो इन सब में से जो लाइट ट्रैप्स हैं वो मैकेनिकल मेथड में आते हैं, बाकी सब जो हैं वो आपके कल्चरल मेथड में आते हैं। Next question, class Insecta belongs to which subphylum? Options are A Uniramia, B Pycnogonida, C Diplopoda, D none of these. तो ये जो इंसेक्टा Class है ये यूनिरेमिया सब फाइलम से बिलोंग करती है, ठीक है। Next question, which one is the, which one of the following is not a part of the insect leg? Coxa, trochanter, scape या टीबिया। तो coxa, trochanter, tibia, they, uh, they are the part, these are the part of leg and scape is the part of antenna, ठीक है। Next question, saltatorial type of legs are found in, options are grasshopper, head lice, cockroach या टिक्स। तो साल्टाटोरियल लेग्स किसमें पाई जाती हैं? जंपिंग लेग्स ग्रास हॉपर में पाई जाती हैं, ठीक है। ओके, तो separation of old cuticle from epidermis is called ecdysis, apolysis, stadium, exuvia. तो अब, अ, टाइम हो रहा है, ठीक है, मुझे जाना पड़ेगा। तो ओल्ड क्यूटिकल की सेपरेशन को कहते हैं एपोलिसिस। इसके साथ ही अभी नेक्स्ट Class मेरी लगने वाली है, इसीलिए मैं इतना ही आपको क्वेश्चन करा पाऊंगी। मैंने सोचा था पूरी रिवीजन कराऊंगी, तो थोड़ा समझाने में टाइम लग गया आपको, ठीक है। सो दैट्स इट। वैसे आपके लिए बहुत एक लंबी पीपीटी में लेकर आई थी कि बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, पर नेक्स्ट Class में करवाती हूँ बाकी के क्वेश्चन। अभी के लिए अगर आपको हमारे पेड बैचेज में एनरोल करना है तो आप गूगल पे जाके adda247 लिख सकते हैं, 80% ऑफ है अभी। अ, पहले लिंक को ओपन करिए, ऑल कोर्सेज पे जाकर गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में आपको एग्रीकल्चर सेलेक्ट करना है। अब ये है ibps afo का जो क्रैश कोर्स शुरू होने वाला है दिवाली के बाद, जिसमें आपको सारी टेस्ट सीरीज, ई बुक्स और इम्पोर्टेंट, अ, सब कुछ क्वेश्चंस बताए जाएंगे। बाय नाउ करना है, डिस्काउंट के लिए कोड Y781A यूज कर सकते हैं, तो इसको अप्लाई कीजिए। ओनली 1500 में आपको इस बैच में एनरोलमेंट मिल जाएगा। 24 नवंबर को शुरू हो रहा है, सारे नोट्स मिलेंगे, उनको प्रिंट करवा सकते हैं। और इसी के साथ मैं अपना आज का सेशन यहीं पर कंप्लीट करती हूँ। Bye bye, take care, stay safe.